दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel T for Technology में। आज हम करने वाले हैं Redmi के K series के फ़ोन K50i 5G की unboxing. काफ़ी सालों के बाद Redmi ने अपना K series का फ़ोन लॉन्च किया। 2019 में कंपनी ने K20 launch किया था। तीन साल के बाद कंपनी ने बहुत लंबा गैप लिया है और लॉन्च किया है K50i 5G version के साथ। तो दोस्तों, मार्केट में जब भी K series का फ़ोन आता है तो धमाका देके ही जाता है। तो ये आप बॉक्स को भी देख सकते होंगे, काफ़ी बड़ा बॉक्स बनाया गया है, काफ़ी अट्रैक्टिव भी है। बाहर में आपको processor, Dolby Vision, Dolby Atmos के भी मेंशन किया गया है। तो दोस्तों करते हैं बॉक्स को अनबॉक्स और देखते हैं फ़ोन के स्पेसिफिकेशन, इसके लुक, इसके प्रीमियम फीचर्स को। तो दोस्तों हमने कर लिया है बॉक्स को अनबॉक्स। देखते हैं सबसे पहले हमें ऊपर में मिलता है एक रेडमी का कंटेंट। इसके अंदर आपको मिलता है सिम इजेक्टर टूल, कुछ डॉक्यूमेंट्स और साथ में आपको मिलता है एक ट्रांसपेरेंट बैक कवर, जो कि काफ़ी अच्छा और मजबूत बैक कवर दिया है कंपनी ने। उसके बाद आपको मिलता है एक स्मार्टफोन डिवाइस। उसके बाद आपको मिलता है एक 67 वाट का टाइप सी चार्जर। ये है दोस्तों 67 वाट का चार्जर जो टाइप ए से टाइप सी के लिए चार्जिंग करता है, काफ़ी फास्ट चार्ज करेगा आपके फ़ोन को। और आपको मिलता है एक टाइप सी केबल। तो दोस्तों अब हम लोग करेंगे फ़ोन को अनरैप और देखेंगे फ़ोन के फीचर्स और इसके प्रीमियम लुक को। दोस्तों हमने कर लिया है फ़ोन को अनरैप और ये देखिए ये रहा इसका प्रीमियम लुक। काफ़ी मैट फिनिश के साथ बनाया गया, कैमरा मॉड्यूल कटआउट भी काफ़ी बेहतर है, अट्रैक्टिव दिया है, सिल्वर कलर का इसमें रिंग दिया गया है जो कि आप देख सकते हैं। बैक साइड में ट्रिपल कैमरा विथ फ्लैश दिया गया है। रेडमी ने अपनी ब्रांडिंग की गई है और ये एक प्लास्टिक बॉडी दिया है, मैट फिनिश, हल्का मैट है बट ये प्लास्टिक बॉडी के साथ दिया गया है। साइड पैनल की बात करें तो ये भी आपको फ्लैट डिज़ाइन के साथ है और ये आपको प्लास्टिक बॉडी के साथ इसको भी बनाया है कंपनी ने। स्टार्ट करेंगे दोस्तों बॉटम से। तो बॉटम में आपको मिलता है SIM tray, microphone, type C charging और स्पीकर ग्रिल। अगर आप इसके राइट साइड में जाएंगे तो आपको वॉल्यूम प्लस माइनस, साथ में power button with fingerprint module. ऊपर की ओर देखेंगे तो आपको सेकेंडरी माइक्रोफोन, स्पीकर ग्रिल, साथ में 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिलता है। तो आपको इसमें जो कंपनी ने बॉक्स के ऊपर मेंशन किया गया था डॉल्बी विजन, डॉल्बी एटम, तो इसमें आपको डॉल्बी साउंड मिलता है। ऊपर और नीचे दोनों की तरफ आपको स्पीकर दिया गया, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। दोस्तों सिम ट्रे को भी देख लेते हैं। तो इसमें आपको सिम ट्रे जो है डुअल नैनो सिम मिलता है, मतलब कि आप इसमें आप मेमोरी कार्ड इंस्टॉल नहीं कर सकते हैं। तो इसमें आपको सिम वन और सिम टू आपको दोनों नैनो सिम मिलेगा। सिम वन ये रहा, ये सिम टू रहा, तो दोनों आपको नैनो सिम मिलता है इसमें। तो दोस्तों बिना इंतजार किए हम लोग करते हैं फ़ोन को ऑन और देखते हैं इसके यूनिक फीचर्स और लुक को।
दोस्तों हमने कर लिया है फ़ोन को ऑन। स्टार्टिंग करते हैं हम लोग डिस्प्ले के साथ। तो डिस्प्ले जो है इसका 6.6 इंच का FHD+ LCD display है। इसमें आपको एमोलेड नहीं दिया गया है, ये एक पंच होल डिस्प्ले है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की बात करें तो ये 5 वर्जन का है। इसमें सबसे खास बात यह है कि इसका रिफ्रेश रेट आपको 144 है और साथ में अगर इसके TSR touch sampling rate की बात करें तो वो 270 है। तो आपको ये जो फ़ोन चलेगा वो काफ़ी स्मूथ और काफ़ी फास्टर। गेमिंग की बात करें तो बहुत बेहतर चलेगा क्योंकि इसकी रिफ्रेश रेट बहुत हाई है। इसकी ब्राइटनेस की बात करें तो 650 निट्स का इसका ब्राइटनेस दिया गया है जो कि बहुत बेहतर है और इसमें पंच होल डिस्प्ले के साथ आपको कंपनी ने बनाया है। बात करें दोस्तों इसके प्रोसेसर की तो कंपनी ने इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 8100 का प्रोसेसर, एक ये एक 5G processor है जो कि अब तक का लेटेस्ट प्रोसेसर है, जो कि इस प्राइस रेंज में किसी भी ब्रांड ने अभी तक इस प्राइस रेंज में 20-25 हज़ार के रेंज में नहीं यूज़ किया है। तो Redmi K50i में आपको डायमेंसिटी 8100 का 5G processor मिलता है, तो आप समझ सकते होंगे आपका फ़ोन कितना फास्ट चलेगा। अगर आप इसके वर्जन की बात करेंगे तो इसमें ऑक्टा कोर का प्रोसेसर दिया गया है जिसकी क्लॉक स्पीड आपको 2.85 गीगाहर्ट्ज़ की स्पीड है। अगर आप इसमें एंड्रॉयड वर्जन की बात करेंगे तो एंड्रॉयड का भी सबसे लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉयड 12 दिया गया है। साथ ही इसमें MIUI version भी सबसे लेटेस्ट 13 दिया गया है। और स्टोरेज टाइप इसमें जो है आपको दो वेरिएंट मिलता है, एक six G B one twenty eight G B और eight G B two fifty six G B. साथ में आपको जो अभी चलन में है सब ब्रांड दे रहे हैं रैम एक्सपेंशन, तो इसमें सिक्स प्लस टू है जो कि आप रैम एक्सपेंड कर सकते हैं। दोस्तों बात करें दोस्तों इसके बैटरी की तो इसमें बैटरी आपको पाँच हज़ार एम एच का मिलता है, five zero eight zero M H का लिथियम पॉलीमर बैटरी मिलता है। साथ में चार्जिंग आपको 67 वाट का मिलता है। कलर की बात करें तो कंपनी इसको तीन कलर में बनाया है, ब्लू, सिल्वर है, ब्लैक कलर। तो ये आपको मिलता है ब्लैक कलर के साथ। अगर आप इसके वेट की बात करेंगे तो पाँच हज़ार एम एच बैटरी बड़ी स्क्रीन के साथ, तो ये आपको 201 ग्राम के साथ बनाया गया है कंपनी ने, जो कि आप इसकी लुक वाइज इसकी वाइट जितनी स्ट्रेंथ है ये है, तो उसके हिसाब से वेट इसका परफेक्ट है। बात करें दोस्तों कैमरा सेटअप की तो पीछे की ओर आपको ट्रिपल कैमरा दिया गया है, 64 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का विथ फ्लैश। फ्रंट कैमरा की बात करें दोस्तों तो फ्रंट कैमरा आपको 16 मेगापिक्सल का मिलता है, जो कि बेहतर इस प्राइस रेंज में। कैमरे में अगर आप जाएंगे तो इसमें आपको मिलता है यहाँ pro version, documents, video, photography, portrait, night mode. More में अगर आप जाएंगे तो आपको दोस्तों 64 के लिए अलग मिलता है, शॉर्ट वीडियो, ब्लॉगिंग के अलग से ऑप्शन दिया गया है, स्लो मोशन, टाइम लैप्स बनाने का मतलब कि आपको कैमरे के लिए सोचना नहीं है दोस्तों। इसमें इतना वर्जन दिया गया है कि आपको एडिटिंग की कोई ज़रूरत ही नहीं है, आप इस फ़ोन के साथ ही खुश रह सकते हैं, एडिटिंग कर सकते हैं। चलिए हम लोग एक फ़ोटो क्लिक करके देखते हैं। तो दोस्तों हमने एक फ़ोटो क्लिक किया है जिसकी आप जूमिंग वगैरह देख सकते हैं, काफ़ी क्लियर आ रही है दोस्तों, जो कि कैमरा मुझे बहुत पसंद आया दोस्तों इसका।
बात करें दोस्तों इसकी वीडियोग्राफी की भी तो काफ़ी बेहतर, काफ़ी क्लियर चल रहा है वीडियोग्राफी वगैरह सर, बहुत क्लियर है। इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत अच्छी है सर, आप इसको देख सकते हैं, काफ़ी मज़ेदार है। आपको 4K video सब भी बहुत बेहतरीन इसमें प्ले हो रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। काफ़ी क्लियर चल रहा है इसमें वीडियो सब। बात करें इसके कनेक्टिविटी की तो इसमें आपको 5G का दिया गया है, इसमें 12 बैंड दिया गया है 5G का, डुअल वोल्टी है, वाईफाई कॉलिंग है, वाईफाई वर्जन इसमें 6 दिया गया है। ब्लूटूथ वर्जन की बात करें तो ब्लूटूथ वर्जन आपको 5.3 दिया गया है। अब हम लोग करते हैं फिंगरप्रिंट की टेस्टिंग। तो दोस्तों हमने कर दिया है इसमें फिंगरप्रिंट इनेबल, देख सकते हैं काफ़ी फास्ट काम कर रहा है दोस्तों। ये 0.1 सेकेंड में I think इसको अनलॉक कर दे रहा है, जो कि बहुत बेहतर है। अब हम लोग करते हैं फेस अनलॉक की टेस्टिंग। दोस्तों फेस लॉक तो काफ़ी फास्ट काम कर रहा है, आप देख सकते हैं जैसे ही मैं इसको अपनी ओर टर्न कर रहा हूँ just a second face unlock हो रहा है, काफ़ी फास्ट है दोस्तों। गेमिंग के मामले में भी फ़ोन काफ़ी बेहतर चलेगा, इसमें आपको डॉल्बी साउंड दिया गया है तो गेमिंग एक्सपीरियंस आपको बहुत अच्छा रहेगा। तो कैसा लगा आपको ओवरऑल रिव्यू, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें। Thank you.